आज मैंने जब नाश्ता बनाया तो सोचा कि सबसे पहले अपने हस्बैंड को टेस्ट करवाती हूँ। तो जब उनको टेस्ट करवाया तो उनको भी ये बहुत पसंद आया, क्योंकि ये नाश्ता ना मैंने पहली बार बनाया था और बहुत ही हेल्दी है। तो ये रेसिपी आज मैं आपके साथ भी शेयर करूँगी। हेलो एवरीवन, आज हम ragi के आटे का यूज़ करेंगे और इससे मैं दो रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। और इस आटे में कोई हम इसको फ्राई नहीं करेंगे बिल्कुल भी, और इसमें हम बहुत सारी वेजीज डालेंगे जिससे ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने 1 cup ragi का आटा लिया है जो मार्केट में आसानी से मिल जाता है, और आधा कप यहाँ पर मैंने suji ली है। 1 cup ragi का आटा, आधा कप suji और आधा कप ही यहाँ पर मैंने दही ली है। दही अगर थोड़ी सी खट्टी हो तो ज़्यादा अच्छी लगेगी। और इन सबको अच्छी तरह से एक बार हम पहले मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अब ये देखिए मैंने 1 कटोरी पानी लिया है और ये पानी ना थोड़ा-थोड़ा करके डालूंगी, एक साथ हमें इसमें नहीं डालना है, क्योंकि आज जो बैटर हम इसका बनाएंगे वो बहुत ज़्यादा ना तो थिक होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करके इसमें हम ऐड करेंगे। और देखिए इस तरीके से हमने एक बैटर इसका तैयार कर लिया है। अब ये बैटर हमारा तैयार हो गया। इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। ये देखिए 20 मिनट के बाद आटा हमारा जो है फूल चुका है, क्योंकि इसमें हमने suji डाली थी, इसलिए हमने इसको थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रखा था। अब यहाँ पर मैंने अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट लिया है, थोड़ा सा इसको डाल देंगे। और ये Beetroot है, Beetroot को मैंने ग्रेट किया है, इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पर ये मूंग और मोठ के मेरे पास Sprouts थे, ये Sprouts भी इसमें मैं डाल रही हूँ, क्योंकि ragi तो वैसे ही हेल्दी होता है और साथ में अगर इसमें स्प्राउट डल जाएंगे तो और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। और यहाँ पर थोड़ी सी ग्रेट की हुई गाजर है, ये मैंने इसमें ऐड की है। सब्जियाँ आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। तो ये सारी सब्जियाँ बहुत अच्छी हैं, बच्चे नहीं खाते हैं तो बहुत अच्छा ऑप्शन है बच्चों को ये सब्जियाँ खिलाने का। तो ये सब्जियों को डाल के भी हम एक बार इसमें मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच जो है ये मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग वैसे कम या ज़्यादा इसमें कर सकते हैं। नमक डालने के बाद भी इसको हम मिक्स कर देंगे थोड़ा सा। और यहाँ पर एक तड़का मैंने तैयार किया है जिसमें मैंने Curry leaves डाल दी हैं, थोड़ी सी rai डाली है और थोड़े से ना सफ़ेद तिल डाले हैं। इसको भी इसमें डाल देंगे तो तिल का और ये जो Curry leaves है ना इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आएगा। इसको भी हम मिक्स कर देंगे अच्छे से एक बार।
ये देखिए सब्जियाँ ये सब मिक्स हो गई हैं और थोड़ा सा ये बैटर मुझे ना गाढ़ा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा मैं पानी डाल देती हूँ एक बार और इसको हम मिक्स कर लेंगे। बस इस तरीके का हमें बैटर चाहिए, ये ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है। ये देखिए अब यहाँ पर मैंने ना Eno लिया है, तो यहाँ पर मैं एक चम्मच छोटा चम्मच जो है इसमें Eno डालूंगी। अगर आपके पास Eno नहीं है तो आप इसमें ना मीठा सोडा भी डाल सकते हैं या बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसके ऊपर हम पानी डाल देंगे जिससे ये जल्दी से Eno एक्टिवेट हो जाए और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना, Eno डालने के बाद बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करते हैं, बस थोड़ा सा इसको हम अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे बस। अब यहाँ पर गैस पे मैंने Appe स्टैंड रखा है और इसमें थोड़ा-थोड़ा Oil लगा दिया है और इसमें मैं थोड़े से ना सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। तिल से ये रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी, देखने में भी अच्छे लगेंगे और तिल में कैल्शियम भी बहुत ज़्यादा होता है। अब इसमें एक एक चम्मच हम बैटर डाल देंगे, बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना, एक एक चम्मच ही डालेंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। सभी सांचों में हम एक एक चम्मच करके बैटर डाल देंगे। ये ragi का आटा जो है बहुत ही हेल्दी होता है, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए बहुत अच्छा है। आयरन, कैल्शियम काफ़ी इसमें होता है जो वेट लॉस में भी बहुत काम आता है। ये देखिए तीन चार मिनट के बाद गैस की फ्लेम हमने बिल्कुल स्लो रखी थी और इनको हम पलट देते हैं। बहुत ही अच्छा इनका कलर आया है, अमेजिंग कलर है इसका। बच्चे भी देखिए इसको देख के ज़रूर खाएंगे। और तीन चार मिनट के लिए इसको हम दोबारा से ढक के रख देते हैं, दूसरी तरफ भी ताकि पक जाए। ये देखिए दोनों तरफ से हमारे Appe जो हैं बहुत अच्छे से सिक चुके हैं। अब इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए पाँच सात मिनट में ही ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता है। तो आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। अब मैंने तवा रखा है, मैं दूसरी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप चाहे Appe के रूप में इसे बना लीजिए और चाहे आप तवे के ऊपर इसको Pancake की तरह भी बना सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन हैं, जैसा पसंद करें वैसा बना लीजिए। तवे के ऊपर एक एक चम्मच बैटर हम डाल देंगे और इसको थोड़ा-थोड़ा फैला देंगे। आप चाहें तो बड़ा भी एक बना सकते हैं, मैं यहाँ पर छोटे-छोटे Pancake इसके बना रही हूँ। ये देखिए हमने सारा बैटर डाल दिया और इसको भी हम ढक के रख देंगे। गैस की फ्लेम को हम स्लो कर देंगे और दो तीन मिनट के बाद ही देखेंगे ये फूल भी गए हैं अच्छे से और इनको धीरे-धीरे हम पलट देंगे। बड़ी आसानी से ये पलटे जाते हैं। ये देखिए अब थोड़ा थोड़ा Oil इसके ऊपर लगा देते हैं क्योंकि ये देखने में ना सूखे से लग रहे हैं, तो थोड़ा सा Oil इसके ऊपर हम लगा देते हैं, बहुत ज़्यादा हमें नहीं लगाना है। और दोनों तरफ से इनको हम सेक लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे बन के तैयार हो जाएंगे ये भी। जितना क्रिस्पी आप इसे करना चाहें तेल लगा सकते हैं, और अगर आप नहीं पसंद करते हैं तो आप इसमें बहुत ही कम तेल में भी इसको सेक सकते हैं दोनों तरीके से। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है, देखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो नाश्ते के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो आप दोनों में से कोई भी रेसिपी बना सकते हैं या दोनों ही ट्राई कर सकते हैं। तो हमारे घर में तो सबको ये बहुत पसंद आए। तो आपको भी मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट।